नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आप ही यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं अबाउट VBL Varun Beverages के बारे में, बिकॉज कंपनी की तरफ से आ रहा है इंपॉर्टेंट अपडेट। चलिए चेक करते हैं क्या इंपॉर्टेंट अपडेट Announcement कंपनी की तरफ से आ रहा है। देखिए, आज का इसका क्लोजिंग प्राइस है 606 का, 0.83% यहाँ पर गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। तो चार्ट में चेक करेंगे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, उसको भी चेक करने वाले हैं। देख सकते हैं आज के दिन में कंपनी की तरफ से अपडेट आ रहा है एंड अपडेट है रिगार्डिंग रिजल्ट का डेट। कंपनी ने रिजल्ट का डेट अनाउंस कर दिया। देखिए, यहाँ बताया जा रहा है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग शेड्यूल की गई है 22 अक्टूबर, 22 अक्टूबर 2024 को, जहां पर वो कंसिडर करेंगे, अप्रूव करेंगे अपना फाइनेंशियल रिजल्ट का Announcement करने वाले हैं। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है, इसके लिए इंपॉर्टेंट डेट रहेगा 22 अक्टूबर, 22 अक्टूबर 2024, जो कि ट्यूसडे का दिन है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए साथ ही साथ यहाँ पर कॉन्फ्रेंस कॉल विद इन्वेस्टर्स भी यहाँ पर होने वाला है, इन्वेस्टर्स एंड एनालिस्ट के साथ में होगा। यहाँ पर डेट है सेम ही है, 22 अक्टूबर को ही यहाँ पर कॉन्फ्रेंस कॉल होगा, मीटिंग होगी एंड टाइमिंग जो है 2:30 पी एम, 2:30 बजे का टाइम यहाँ पर बताया जा रहा है। सो ये इंपॉर्टेंट अपडेट कंपनी की तरफ से आ रहा है। उसके अलावा ये भी बताना चाहूंगी, कंपनी जो रहता है क्यूआईपी के थ्रू फंड रेज करने वाली है। फंड रेज का साइज जो है वो है 7500 करोड़ का। क्यूआईपी के थ्रू कंपनी फंड रेज करने वाली है। एंड यहाँ पर क्यूआईपी का जो फंड है वो किस तरीके से कंपनी यूज करेगी, तो यहाँ बताया जा रहा है making investment in subsidiaries, joint venture और associate company by way, way of equity, preferential capital और डेट और fund growth of existing business including expanding product portfolio. यहाँ पर अपना प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को एक्सपैंड करने में यूज किया जा सकता है। एंटरिंग इनटू न्यू टेरिटरीज, यानी कि नए टेरिटरी में मूव करने के लिए भी यूज किया जा सकता है। मेकिंग स्ट्रैटेजिक एक्विजिशन, कोई एक्विजिशन के लिए भी इसको यूज किया जा सकता है। देन प्री पेमेंट और रीपेमेंट इन फुल और डेट, फुल और part of debts of the company. तो कंपनी जो रहता है अपना कर्ज को खत्म करने में भी इसको यूज कर सकती है एंड जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए भी यूज कर सकती है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि कंपनी जो रहता है ये क्यूआईपी का फंड को किस तरीके से यूज करेगी। इस चीज को लेकर के पोस्टल बैलेट मीटिंग चल रहा है। देखिए यहाँ बताया जा रहा है कि to approve raising a fund by way of issuance equity, equity shares through QIP. यहाँ पर देखिए ये रिमोट ई वोटिंग या फिर पोस्टल बैलेट स्टार्ट हुआ था टेंथ अक्टूबर को, नाइन ए एम का टाइम था। एंड कब होगा, खत्म हो जाएगा एट्थ नवंबर 2024 को फाइव पी एम में खत्म हो जाएगा। एंड इसका रिजल्ट जो रहता है देखिए कंपनी कब अनाउंस करेगी, देखिए यहाँ बताया जा रहा है कि रिजल्ट जो रहता है will be announced not later than 5 PM on Saturday November ninth. November ninth को इसका अपडेट आएगा क्यूआईपी को लेकर के। तो अब आगे बढ़ते हैं, कंपनी का चार्ट को चेक करेंगे जहां पर इंपॉर्टेंट लेवल्स को हम लोग यहाँ पे चेक करने वाले हैं। ये जो रेड कलर की लाइन है दैट इज 200 डे मूविंग एवरेज, जो कि 570 से 580 के रेंज में निकल कर आ रहा है। आप यहाँ पर 50 डे मूविंग एवरेज रेसिस्टेंस का काम कर रहा है जो कि 615 से 620 के रेंज में निकल कर आ रहा है। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। ऊपर में जो अल्टीमेट रेसिस्टेंस है वो 680 के रेंज में निकल कर आ रहा है, वो टूटेगा तो फिर यहाँ पर तूफानी तेजी फिर से स्टार्ट हो जाएगी। एंड यहाँ पर नीचे में जो ब्रेकडाउन का लेवल है 540 वो टूटेगा तो फिर यहाँ से अच्छी खासी आपको बिकवाली भी देखने को मिल सकती है। तो मैंने आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स बता दिया है Vbl को लेकर के। ये एक इन्वेस्टमेंट ग्रेड स्टॉक है, पोर्टफोलियो स्टॉक है एंड मल्टी बैगर स्टॉक है। ये तो ये था complete update regarding Vbl। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.